कॉन्सेप्ट क्या है जिसको आप बोलते हैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन, या ये कहते हैं ना, अगर किसी चीज को शिद्दत से चाहो तो सारी कायनात उसे मिलाने में लग जाती है। सुना इस बारे में? आप इसमें मानते हैं? कितने लोग इस बार ये डायलॉग सुना होगा ना, एक अच्छी मूवी का डायलॉग है कि किसी चीज को शिद्दत से चाहो तो सारी कायनात उसे मिलाने में लग जाती है, ठीक है। बहुत लोग इसे बोलते हैं law of attraction, law of something, और बहुत सारी चीजें होती है। कितने लोग इसको मानते हैं कि हाँ ऐसा होता है, अगर मैं किसी चीज को शिद्दत से चाहूं तो वो चीज हो जाएगी मेरे साथ, ठीक है, सारी कायनात उसे मिलाने में लग जाएगी। अच्छा मुझे ठीक है, इस बारे में छोड़ो, मानते हो नहीं मानते हो वो भी बात भी छोड़ो, एक मुझे एक बात बताओ, ठीक है, कि कायनात का मतलब समझते हो ना, पूरा होल यूनिवर्स, राइट? आपको क्या लगता है कि आप यहाँ पे कुछ चाह रहे हो और वहां पे मंगल ग्रह आपके, आपके इस मनोकामना में रोल प्ले कर रहा है? जब वो आपके चाहने से उसे लग जाएगा, पता चल जाएगा कि ये पर्सन ये चाह रहा है, चलो ऐसे नहीं ऐसे घूमो, ताकि जो वो तो अपने गति से घूम रहा है, अपने तरीके से घूमेगा जैसे उसे घूमना है। मंगल हो चाहे शनि हो चाहे सूर्य हो, वो अपने तरीके से घूम रहा है, ठीक है। कायनात का एक पार्ट, दूसरा पार्ट, पृथ्वी में कोई चेंज आता है? आपके किसी भी कुछ चाहने से कायनात का एक दूसरा हिस्सा जिस अर्थ या ग्लोब पे रह रहे हो, क्या वो घूमना फिरना कुछ बदल दे, थोड़ा सा, थोड़ा सा ही सही, एक सेकेंड ऊपर नीचे करता है? नहीं, जिस तरीके से रोटेट करना है, जैसे रोटेट करना है वैसे। अच्छा वो छोड़ो, अगर मैं कायनात की बात करूं, कायनात में एक इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है ह्यूमन, और ह्यूमन के तौर पे आप मुझे बताओ कि आपने कभी ऐसा कुछ चाहा है कि यार उस बंदा या कोई भी ऐसा बंदा जो सोच रहा है उसके पूरा हो जाए? आपने कभी किसी कायनात, किसी और पर्सन के जो इच्छा है उसे पूरा करने की कोशिश करी है? कभी चाहा है? क्योंकि आप भी तो हिस्से कायनात के, आपने कभी कोशिश नहीं करी तो आपकी इच्छाओं को पूरा करने के लिए कोई और कोशिश क्यों करेगा? कायनात में कोई क्यों करेगा? आपको लगता है आपका पड़ोसी चाहेगा आपको क्वालिफाई करना? आपके बैचमेट ही चाहेंगे? बैचमेट का मतलब कुछ ऐसे बैचमेट जो जेन्युइन, उनको छोड़ के, आपका दोस्त ही नहीं चाहेगा अगर वो आपका कॉम्पिटिटर हुआ तो। तो पूरी कायनात तो छोड़ दो कि आपके उस सिद्ध, कितनी शिद्दत से चाह लो। आपको लगता है, आपको लगता है ऐसे भी मैं दो चार मेल्स मेरे पास पिछले दिनों में आए जो अलग अलग कोचिंग प्लेटफॉर्म्स के थे, मतलब परेशान करने के लिए इधर उधर करते रहते हैं वो लोग, बट ठीक है, आप बताओ कि अगर मैं कितनी भी शिद्दत से चाहूं कि मैं आगे बढ़ूं, क्या वो लोग भी चाहेंगे? ब-, मेरे जो कॉम्पिटिटर्स है वो चाहेंगे कि मैं आगे बढ़ूं, मैं ग्रो करूं, या पूरी कंपनी ग्रो करे, या आप लोग क्वालिफाई, मतलब एक अल्टीमेटली मेरी पूरी फैमिली ग्रो करे? नहीं चाहेंगे, सब तो नहीं चाहेगा। कितनी भी शिद्दत से चाह लूं मैं, बात समझ में आई क्या कहना चाह रहा हूं मैं, कि शिद्दत से चाहना ही सब कुछ नहीं होता और शिद्दत से चाहने से सब कुछ नहीं मिलता, ठीक है। सबसे बड़ा रोल क्या है, सबसे बड़ी चीज क्या है, आपको क्या लगता है? क्या CSIR क्वालिफाई करना कोई नहीं चाहता है? सब चाहते हैं, जितने लोग तैयारी कर रहे हैं। अगर मैं उसमें से 100% लोग तैयारी कर रहे हैं तो 100 में से जो है 10% अगर छोड़ दो कि वो ऐसे बेकार पड़ा हुआ है, लेकिन 90% लोग CSIR क्वालिफाई करना चाहते हैं और उस 90 में से करीब करीब 60-50% मेहनत करते हैं, 40% 20% मेहनत ही नहीं करता, छोड़ दो उनको, 20-30% हटा दो, लेकिन 100 में से 70 लोग मेहनत करता है, उस मेहनत में से 1-2% क्वालिफाई होता है, ठीक है। तो क्या सब लोग नहीं शिद्दत से चाह रहे थे? किसी के चाहने में कमी हो गई थी आप लोगों में से किसी के चाहने में? क्या आप शिद्दत से नहीं चाहते कि आपका CSIR हो? लेकिन कामयाबी में कुछ ही लोगों को क्यों मिलती है?
कायनात को तो सभी मिलाना चाहिए, सभी को मिलाना चाहिए, सभी ने शिद्दत से चाहा, चेतना ने चाहा, भव्या ने चाहा, पूनम ने चाहा, लाइबा ने चाहा, सृष्टि ने चाहा, श्वेता ने चाहा, पूजा ने चाहा, शिवानी ने चाहा, मीसा ने चाहा, लेकिन क्यों नहीं मिला सबको या क्यों नहीं मिलेगा सबको? क्योंकि चाहने से सब कुछ नहीं होता है। ठीक है, हमारी बॉडी, हमारी बॉडी जो है वो एक्शन पे रिलाई करती है। मैं सोचूं कि मैं बड़ा आदमी बन जाऊंगा, ये पॉसिबल है, यही तो आपको समझना है, that action, action का मतलब समझ रहे, if you act the system will react. Newton's का थर्ड लॉ आपने पढ़ा है ना, every action has an equal and opposite reaction, every thought has not equal and opposite. इस बात को समझना, every action has an equal and opposite reaction. जब आप काम करोगे तब नेचर उसके लिए रिएक्ट करेगा। आप एक्ट ही नहीं कर रहे हो, चुपचाप बैठ के सोचे जा रहे हो, और सोचने को कोई एक्शन नहीं कहा जाता, it's just a thought process. सोचने को तो मैं अंबानी भी सोच में बन सकता हूं, लेकिन मैं अंबानी सच में तब बनूंगा जब मैं उस तरीके का एक्शन लूंगा। बात समझ आ रही है? और यही Csir के साथ भी है। कायनात और चीजों से बाहर निकलो, सिर्फ सोच सब कुछ नहीं होता। अच्छी सोच होना जरूरी है, बिल्कुल जरूरी है। It's like a root of the tree. Tree का रूट जैसे इंपॉर्टेंट है वैसे आपका thoughts इंपॉर्टेंट है, लेकिन रूट से सब कुछ नहीं चलना है ना। फोटोसिंथेसिस तो लीफ से होती है ना, रूट तो एब्जॉर्ब करता है, उसका भी अपना इंपॉर्टेंट है, और फोटोसिंथेसिस लीफ का इंपॉर्टेंट है। अगर लीफ ना हो तो कोई रूट से थोड़ी सब कुछ चल पाएगा, रूट से प्लांट थोड़ी ग्रो कर पाएगा। Then that is the important thing. Thought अपनी जगह पे इंपॉर्टेंट है, लेकिन सबसे ज्यादा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है आपका एक्शन। लाइफ में जब आप एक्ट करते हैं तो लाइफ आपके साथ रिएक्ट करती है। ठीक है, और एक्ट करने का मतलब समझे, खुद एक्ट करना है, अपने टीचर को या अपने चीजों को रिएक्ट एक्शन में नहीं लाना है। सर आप ही बैठ के तीन घंटे पढ़ाओ, आप ही बोलो, आप ही सब डाउट सॉल्व करो, आप ही सब करो। It is not your action ना, it is my action. I am explaining the things, I am discussing the things ना, this is my action. मेरा ब्रेन चल रहा है इस वक्त। आप अपने दिमाग को, अपने बॉडी को कब एक्ट में, एक्शन में लाओगे? तो ये समझ, ये मैंने अगर जो जिसको ये बात समझ में आ जाए वो थोड़ा सा बेहतर अप्रोच पे चला जाएगा। कुछ समझे मैं जो बोलना चाह रहा हूं कि बहुत डीप हो गया? <laughs> ठीक है, चलो ठीक है, समझ गए तो ठीक है, नहीं समझे तो कोई बात नहीं है, आप इस चीज का ध्यान रखे रहेंगे तो अच्छा रहेगा। ठीक है, एक्शन इज इंपॉर्टेंट। फिर से मैं बोल रहा हूं, आप कोई भी बच्चा, बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे पास ही आते हैं, मेरे पास ये पूछते रहते कि भाई आप जो है ये बताओ स्ट्रेटेजी, वो बताओ स्ट्रेटेजी, कुछ नहीं, सुप चुपचाप पढ़ना शुरू करो, एक सिरे से पढ़ना शुरू करो, कुछ नहीं आता वो भी क्वालिफाई कर जाएगा। सिर्फ अपने जो एक्शन है उसमें लॉयल्टी दिखाओ, उसको मेहनत लगा के करो, दिन रात लग के करो, जितनी एनर्जी है, जितना समय मिल रहा है, जितना भी मिल रहा है, मैं नहीं कर चौबीस घंटा, बारह घंटा, एक घंटा, डजेंट मैटर, क्वांटिटी नहीं मैटर करती, क्वालिटी। एक घंटा पढ़ो, दो ही घंटा पढ़ो, लेकिन ऐसा पढ़ो कि क्वालिटी पढ़ो, और पढ़ने के बाद ऐसा लगे कि कुछ गेन किया, मतलब अपनी पूरी एनर्जी लगाओ उसमें। और लगाने के बाद जो है एक्शन जब लोगे ढंग से, एक्शन, मैं एक्शन की बात करूं, सोचने की बात नहीं करो, जब सच में परफॉर्म करोगे ना तो आपको रिजल्ट नजर आएगा, चीजें नजर आएंगी। ठीक है, तो now moving ahead, inheritance.